भगवद गीता में अर्जुन के पूछने पर भगवान श्री कृष्ण बताते हैं कि धर्ती पर जिस प्राणी में जन्मलिया है उसकी मौत भी तय है। यह एक ऐसा सच है जिसे बदला नहीं जा सकता। परंतु क्या मरने के बाद हर किसी को मोक्ष मिलता है। इसका सीधा उत्तर है, नहीं, इन में से कुछ ऐसे भी होते हैं जिनकी आत्मा सदियों तक पृत्वी लोक में ही रह जाती है। इसका कारण है उनकी अकाल मृत्यू हो जाती है। आपने कई बार देखा होगा कि आए दिन लोग सडक दुरघटना या फिर किसी आपदा का शिकार हो जाते हैं और अपनी जान गवा बैठते हैं। ऐसी मौतों को धर्म शास्त्रों में अकाल मृत्यू कहा गया है। अकाल मृत्यू वह स्थिती है जब शरीर तो नश्ट हो जाता है लेकिन आत्मा संसार में ही बनी रह जाती है। लेकिन सवाल यह उठता है कि आखिर ऐसा क्यों होता है। अकाल मृत्यू के पीछे क्या कारण होता है और उसके बाद आत्मा का क्या होता है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अकाल मृत्यू क्यों होती है, अकाल मृत्यू के बाद उस आत्मा का क्या होता है, अकाल मृत्यू कैसे होती है, अकाल मृत्यू से बचने का मंत्र क्या है, आत्महत्या को पाप क्यों माना गया है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें और अपने दोस्तों को शेयर करें। ऐसे ही ज्ञान वर्धक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देर ना करते हुए चलिए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। और जानते हैं अकाल मृत्यू बारे में सच्ची बातें। मित्रों साधारन मृत्यू के बारे में तो हम सभी जानते हैं और समझते हैं। लेकिन अकाल मृत्यू का विशय ऐसा है कि इसके बारे में कई बातें कही जाती हैं। गरूर पुरान के साथ वे अध्याय में लिखा गया है कि अगर कोई प्राणी भूख से तडब कर मर जाता है या किसी हिंसक जानवर ग्वारा मृत्यू हो जाती है। या फिर जहरीला पदार्थ सेबन करने से या फिर पानी में डूबने से किसी मनुष्य की मौत हो जाती है तो ऐसे मनुष्य को अकाल मृत्यू के श्रेणी में रखा जाता है। अकाल मृत्यू का कारण अनेक जन्मों में किये गए दुशकर्म को बताया गया है। गरूर पुराण में इसी प्रसंद में गरूर जी ने श्री हरी से यह प्रश्न पूछा था। जब वेदों में मनुष्य की उम्रे 100 साल निश्चित की गई है तो उनकी अकाल मृत्यू क्यों हो जाती है। इस सवाल के उत्तर में श्री हरी बताते हैं कि यह सच है, वेदों में मनुष्य की उम्रे एक सौ साल निर्धारिक की गई है, परंतु इसमें दुशकर्म को नहीं मिलाया गया है. यानि हर इंसान की मृत्यू तभी होती है, जब उसके पास धर्मकारियों के लिए शक्ति नहीं होती है, या फिर उसका शरीर उसे धर्मकार्य करने की इजाज़त नहीं देता. इसके अलावा जब कोई इंसान अपनी इच्छा से धर्मकारियों को त्याग देता है, तो पृत्वी पर उसके जीवन की अवधी कम होती जाती है देखा जाए तो हर इंसान का कर्म ही उसका धर्म होता है मनुष्य की मृत्यू तब होती है जब उसके पास अपने इन कर्मों को निभाने की शक्तिया इच्छा नहीं होती इंसान की उम्र भले ही एक सौ साल हो लेकिन अपने कर्मों के जरिये वह अपनी उम्र को खुद ही नश्ट करता चला जाता है वेदों का ज्यान ना होने से मनुष्य जान ही नहीं पाता कि वह कब कुकर्म करता जाता है इसलिए हर मनुष्य को धर्म और अधर्म के बारे में अवश्य जानना चाहिए अकाल मृत्यू के बाद आत्मा का क्या होता है गरुर पुरान में विश्णु जी यह भी कहते हैं कि मनुष्य के जीवन के साथ चक्र निश्चित है अकाल मृत्यू को प्राप्थ होने वाले जो मनुष्य इस चक्र को पूरा नहीं कर पाते उसे मृत्यू के बाद भी कई प्रकार के कष्ट भोगने पड़ते हैं दरसल अचानक ही मृत्यू होने की वजह से मनुष्य की इच्छा, कामना और त्रिश्णा बनी रहती है जो कभी पूरी नहीं हो पाती ऐसे में शरीर तो नश्ट हो जाता है लेकिन आत्मा का मोह नहीं छूटता इस स्थिती में अकाल मृत्यू वाली आत्माएं अपने परिजनों या जीवित लोगों को कष्ट पहुँचाती है और अपनी मनोकामनाएं पूरी करने का भी प्रयास करती है ये आत्माएं प्रेत पिशाच यूनी में कई वर्षों तक यहीं भटकती है यदि हमारे परिवार में ऐसा किसी का ही तो क्या करना चाहिए इन आत्मा को मुक्ती कैसे मिलेगी हम विडियो के अंत में जानेंगे गरुर पुराण में बताया गया है कि प्राकृतिक मौत से मरने वाले मनुष्य को 13 या 45 दिन में दूसरा शरीर प्राप्थ हो जाता है बेताल और छत्रपाल योनी में भटकता रहता है उनकी आत्मा को आसानी से शांती नहीं मिलती आत्महत्या पाप क्यों है आपको बता दें कि अकाल मृत्यू में आत्महत्या को सबसे निचले दर्जे पर रखा जाता है आत्महत्या करना पाप माना गया है ग्रंथों की दृष्टी से यह एक घिनोना कृत्य है भगवान विश्णु जी ने गरूर पुराण में इसे इश्वर का निरादर और अपमान कहा है वह कहते हैं कि आत्महत्या करने वाले मनुष्य की आत्मा पृत्वी लोग पर तब तक भटकती रहती है जब तक कि वह प्रकृती द्वारा निर्धारित अपने जीवन चक्र को पूरा नहीं कर लेती ऐसी आत्मा को ना तो नरक लोक में जगह मिलती है और ना ही स्वर्ग लोक में ऐसी आत्मा को मरने के बाद भी सबसे कष्टदाई स्थिती से गुजरना पड़ता है यहां आत्माएं अपनी तमाम इच्छाओं की पूर्ती के लिए अंधकार में तब तक भटकती रहती हैं जब तक कि उनका जीवन चक्र पूरा नहीं हो जाता क्योंकि यदि मनुष्य आत्महत्या करता है तो उसके कर्म और उस शरीर कारेन पूरा नहीं होता इसलिए आत्महत्या नहीं करनी चाहिए आत्महत्या करने वाली आत्माओं के कश्ट को तो नहीं कम किया जा सकता लेकिन गरूर पुराण में अकाल मृत्यू को प्राप्त मनुष्य की आत्मा की शांती के कई मार्ग बताए गए हैं अकाल मृत्यू से बचने के लिए मंत्र भगवान विश्णू बताते हैं कि अकाल मृत्यू प्राप्त मनुष्य के परिजनों को नदी या तालाब में तरपन करना चाहिए साथ ही मृत्य आत्मा की इच्छा की पूर्टी के लिए पिंडदान और दान पुन्य जैसे सतकर्म करने चाहिए ताकि उनकी आत्मा को जल्द ही मुक्ती मिल सके यह सतकर्म कम से कम तीन से चार वर्षों तक करना चाहिए तब जाकर कहीं अकाल मृत्य आत्मा को मुक्ति मिल पाती है और उनके नए जीवन की शुरुआत होती है मित्रों अकाल मृत्यु से बचने के लिए हमें अच्छे कर्म करने चाहिए और दान पुन्य भगवान की प्रार्थना करनी चाहिए क्योंकि प्रार्थना में भाग्य को बदल देने की शक्ती होती है इसलिए आप भी पुने करें और दूसरों को भी इसके बारे में बताएं